चाइना विदेशी तकनीक चुराना चाहता है, इसलिए वो Israel को निशाना बना रहा है और Israel इसे पसंद कर रहा है। आपका स्वागत है। चीनी कम्युनिस्ट पार्टी दुनिया पर हावी होना चाहती है और उसे अमेरिका और उसके सहयोगियों से आगे निकलने के लिए अत्याधुनिक तकनीक की जरूरत है। चीनी नेता xi jinping के अनुसार तकनीकी नवाचार अंतर्राष्ट्रीय रणनीतिक खेल का मुख्य युद्ध क्षेत्र बन गया है। तकनीकी नवाचार? तो इसका मतलब है कि इस युद्ध के मैदान का विजेता वो है जो आया है बेबी पोछा। अपने आलसी बच्चे को खुद के बाद साफ करना अब तक का सबसे बड़ा नवाचार है। लेकिन xi jinping जिस युद्ध के मैदान की बात कर रहे हैं, वो आलंकारिक और शाब्दिक दोनों है। चीन उभरती हुई दोहरे उपयोग वाली प्रौद्योगिकियों की खोज और एकीकरण में भारी निवेश कर रहा है, जिसका नागरिक और सैन्य दोनों उपयोग है। उम्मीद है कि वे पीपुल्स लिबरेशन आर्मी की मदद करेंगे। युद्ध के मैदान में प्रभुत्व हासिल करने के लिए पारंपरिक सैन्य क्षमताओं को पार करने के लिए xi jinping के सत्ता में आने से पहले से ही चीनी कम्युनिस्ट पार्टी की नज़र हमेशा विदेशी तकनीक पर रही है। यह खिड़की की खरीदारी की तरह है, लेकिन आप जो देखते हैं उसे खरीदने के बजाय आप केवल डिजाइनों को चोरी करते हैं और अपनी खुद की नॉकऑफ बनाते हैं। अमेरिका चीन की तकनीकी महत्वाकांक्षाओं के प्रति जाग रहा है। यह उन्नत तकनीक को चीन से बाहर रखने के लिए आगे बढ़ रहा है। लेकिन अमेरिका को सिर्फ अमेरिकी कंपनियों पर नज़र रखने से ज्यादा कुछ करने की जरूरत है। Israel पर भी नज़र रखने की जरूरत है। ऐसा इसलिए है क्योंकि Israel के छोटे आकार के बावजूद यह तकनीकी प्रगति और नवाचार के दुनिया के अग्रणी केंद्रों में से एक है। Israel स्टार्टअप के लिए शीर्ष देशों में से एक होने पर गर्व करता है। Israel अपने सकल घरेलू उत्पाद का पाँच प्रतिशत अनुसंधान और विकास में खर्च करता है, किसी भी देश का उच्चतम प्रतिशत, जो Israel के लिए और अमेरिका जैसे सहयोगियों के लिए बहुत अच्छा है जो Israel के नवाचार से लाभान्वित होते हैं। लेकिन यह चीन के लिए भी बहुत अच्छा है, जिसे Israel में विंडो शॉपिंग पसंद है। उन्नीस सौ बानवे में चीन और Israel के औपचारिक राजनयिक संबंध स्थापित करने से पहले ही Israel की तकनीक पर चीन का ध्यान दशकों पीछे चला जाता है। Israel ने बहुत सारी परिष्कृत तकनीक का उत्पादन किया है। उदाहरण के लिए पेगासस स्पाईवेयर किसी भी स्मार्टफोन में घुसपैठ कर सकता है। यह कल्पना करना कठिन नहीं है कि चीन की इतनी दिलचस्पी क्यों होगी। Israel चीन संबंध उन्नीस सौ उन्यासी में शुरू हुए जब व्यवसायी शाउल ईसेनबर्ग ने दोनों पक्षों के बीच एक गुप्त बैठक की व्यवस्था करने में मदद की, जिसके परिणामस्वरूप Israel से चीन को रक्षा प्रौद्योगिकी स्थानांतरित करने के लिए कई सौदे हुए। अगले दो दशकों में Israel ने अरबों डॉलर की सैन्य तकनीक चीन को हस्तांतरित कर दी, सभी गुप्त रूप से।
इन लेन देन में कथित तौर पर चीनी tank, night vision system, electronic युद्ध प्रणाली, पाइथन माइनस तीन हवा से हवा में मार करने वाली मिसाइल, लड़ाकू विमान प्रौद्योगिकी और मानव रहित हवाई वाहन प्रौद्योगिकी को अपग्रेड करने की तकनीक शामिल थी। और यह पता लगाना मुश्किल नहीं है कि चीन ने इन सबके साथ क्या किया। यह एक गोरिल्ला नंचक्स देने और कहने जैसा होगा, चिंता मत करो। वे केवल आत्मरक्षा के लिए उन नंचकों का उपयोग करने जा रहे हैं। चीन उस मूल्य को पहचानता है जो Israel लाता है। चीन के रक्षा और सार्वजनिक सुरक्षा तंत्र के हिस्से, जिडियन विश्वविद्यालय के जर्नल में 2006 के एक लेख के अनुसार, Israel के राष्ट्रीय रक्षा उद्योग ने हमारे देश को हमारे रक्षा उद्योग के विकास में कई उपयोगी खुलासे दिए हैं। रेट्रोफिटिंग और विकास। बेशक, चीन के लिए अवशोषित रेट्रोफिटिंग और विकास का अर्थ अक्सर चोरी करना और दस्तक देना होता है। बहुत खूब, यह लगभग सत्ता के भूखे अत्याचारियों की तरह है जिन्हें आपने गुप्त रूप से संचालित किया था। पिछले दरवाजे के व्यापार सौदे हमेशा ऊपर और ऊपर नहीं होते हैं। यहाँ तक डेयरडेविल भी इसे आते हुए देख सकता था। चीन के सैन्य हैकरों ने Israel की आयरन डोम मिसाइल रक्षा तकनीक के बारे में संवेदनशील जानकारी को निशाना बनाया और चुराया। गुंबद के अलावा हैकर्स ने तीन ठेकेदारों को भी हैक किया जिन्होंने गुंबद का निर्माण किन जोखिम के बावजूद Israel चीन के साथ आर्थिक संबंध बनाए रखना चाहता है। इसके गंभीर राजनीतिक और सुरक्षा परिणाम हो सकते हैं। मैं ब्रेक के बाद समझाऊँगा। वापसी पर स्वागत है। Israel की तकनीक पर चीन की नज़र है और अमेरिका की चिंताओं के बावजूद Israel व्यापार और सहयोग बढ़ाने के लिए उत्सुक रहा है, क्योंकि निश्चित रूप से चीनी शासन ने उनके डिजाइनों को चुरा लिया था और उनके हथियारों की तकनीक का इस्तेमाल अतीत में मानवाधिकारों के उल्लंघन के लिए किया था, लेकिन चीन के साथ काम करने के बारे में Israel को कुछ पसंद है। 2017 की चीन यात्रा के दौरान तत्कालीन इजरायली प्रधानमंत्री benjamin netanyahu ने कहा, हम उस प्रयास के लिए आपके आदर्श कनिष्ठ साथी हैं। मेरा मानना कि यह स्वर्ग में बनी शादी है। सचमुच स्वर्ग में बनी शादी? मुझे पूरा यकीन है कि एक सत्तावादी सरकार से शादी करना जो अल्पसंख्यकों का नरसंहार करती है, वो आखिरी चीज है जो एक यहूदी नेता को चाहिए। यह किसी भयानक रियलिटी टीवी शो पर की गई शादी जैसा लगता है। जैसा कि चीनी राज्य द्वारा संचालित मीडिया ने कहा, चीन Israel संबंध शानदार ढंग से खिल गए। अब चीन यूरोपीय संघ और अमेरिका के बाद Israel का तीसरा सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार है। लेकिन आर्थिक व्यापार, निवेश और कार्यक्रमों के जरिए चीन Israel के तकनीकी क्षेत्र में कई तरह से घुसपैठ करता रहा है। सबसे सीधा तरीका है इजरायली टेक कंपनियों का अधिग्रहण करना और Israel के इंजीनियरों के लिए शीर्ष डॉलर का भुगतान। यदि इजरायली कंपनियों को खरीदना कोई विकल्प नहीं है, तो चीन उन्हें चीनी बाजार से लुभाता है। चीनी बाजार को हर कोई पसंद करता है। यहाँ तक डिज्नी भी वहीं रहने के लिए पीछे की ओर झुक जाता है। मैं क्या कह सकता हूँ? चीन के साथ काम करने के बारे में उन्हें बस कुछ पसंद है।
चीन भी Israel में बहुत पैसा निवेश करता है और यह कोई आश्चर्य की बात नहीं है कि वो पैसा कहाँ जाता है। पिछले 20 वर्षों में Israel में ज्ञात चीनी निवेश का सत्तानवे प्रतिशत IT, संचार, स्वच्छ और कृषि तकनीक और रोबोटिक्स सहित प्रौद्योगिकी से संबंधित है और अन्य तीन प्रतिशत शायद गए शिक्षु का। लेकिन सिर्फ इसलिए कि ccp ने किसी को यह कहते सुना कि डिश बम है। व्यापार, निवेश और चोरी ही एकमात्र तरीका नहीं है जिससे चीन को Israel की तकनीक मिलती है। यह शिक्षा और अनुसंधान पर Israel के साथ भी सहयोग कर रहा है। यह एक बड़ी चिंता का विषय है क्योंकि कई छात्र और वैज्ञानिक कुछ इजरायली रक्षा बलों की विशिष्ट तकनीकी इकाइयों में जलाशय के रूप में भी काम करते हैं। अमेरिकी सरकार के एक पूर्व अधिकारी जेफ स्टाफ के अनुसार Israel के वैज्ञानिक चीन में कम से कम पाँच सैन्य अनुसंधान संस्थानों के साथ संयुक्त शोध में लगे हुए हैं। परियोजनाओं में नए प्रकार के विमान इंजनों से लेकर बेहतर निगरानी क्षमताओं तक शामिल हैं। ऐसा कुछ नहीं जो आप चीनी सेना को देना चाहेंगे। मैं यह भी नहीं चाहूंगा कि वे बच्चे के पोछे पर अपना हाथ रखें। अब जैसा कि आप चीनी कम्युनिस्ट पार्टी से उम्मीद करेंगे, वे इन कार्यक्रमों को यथासंभव गुप्त रखते हैं। उदाहरण के लिए, इजरायली कंपनियों की कई चीनी खरीद को जनता से छिपा कर रखा जाता है। यहाँ तक हुआवेई के सौदों को तब तक गुप्त रखा गया जब तक कि इजरायली पत्रकारों ने उन्हें उजागर नहीं किया। पिछली बार जब मैंने खरीदारी की थी तब से मैंने किसी को खरीदारी को गुप्त रखने की इतनी कोशिश करते नहीं देखा। एक पागल जोकर पोज एल्बम। क्या मैं युवा और भोला था? मुझे यकीन है कि आपने वो सब किया है जिसका आपको पछतावा है जब आप पैंतीस वर्ष के थे। एक इजरायली सुरक्षा कंपनी के अनुसार अमेरिका ने चीनी स्ट्रॉ कंपनियों को Israel की कंपनियों के साथ साझेदारी करने का प्रयास करने की चेतावनी दी है, जो ऐसे निगम बनाने के लिए हैं जो बहुत वैध दिख सकते हैं, लेकिन वास्तव में इसका उद्देश्य Israel की रक्षा प्रौद्योगिकियों को चीन में ले जाना है। उदाहरण के लिए 2013 में बैंक ऑफ चाइना पर हमास और फिलिस्तीनी इस्लामिक जिहाद द्वारा आतंकवादी गतिविधियों के लिए ईरानी धन के शोधन का आरोप लगाया गया था। चीनी सरकार के दबाव के लिए धन्यवाद, Israel के तत्कालीन प्रधानमंत्री नेतन्याहू ने न्यूयॉर्क में एक संघीय अदालत के मुकदमे में भाग लेने से पीछे हट गए। चीनी राज्य के स्वामित्व वाली कंपनियों को अपने बंदरगाहों में सुविधाओं का निर्माण करने की अनुमति देकर Israel खुद को खुफिया जानकारी जुटाने के अवसरों के प्रति संवेदनशील बना देता है। एक सुरक्षा विशेषज्ञ के अनुसार बंदरगाह में उपयोग की जाने वाली भारी मशीनरी में निगरानी प्रणाली लगाना संभव है और ये जो देखते या सुनते हैं उसे प्रसारित कर सकते हैं। बंदरगाहों की क्रेन भी सुरक्षित नहीं है। शाब्दिक और लाक्षणिक रूप से चूंकि बुनियादी ढांचा चीन में बना है, Israel इन मुद्दों से वाकिफ है। Israel में प्रमुख सुरक्षा विशेषज्ञों ने Israel के बुनियादी ढांचे और प्रौद्योगिकी क्षेत्र में चीनी भागीदारी को गहरा करने पर चिंता व्यक्त की है। इन चिंताओं के जवाब में अमेरिका ने 2019 में विदेशी निवेश पर एक सलाहकार पैनल स्थापित करने के लिए Israel की राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद को धक्का दिया है।
हालाँकि पता नहीं क्यों उन्हें पूरे पैनल की ज़रूरत है। उन्हें केवल एक सलाह की आवश्यकता है, एक ऐसे शासन के साथ व्यापार करना बंद करो जो अल्पसंख्यकों को एकाग्रता शिविरों में रखता है और ईरान का भी समर्थन करता है। बाइडेन प्रशासन ने चीन पर नज़र रखते हुए Israel के साथ उच्च स्तरीय तकनीकी वार्ता शुरू की है। इसके जवाब में चीन ने कहा, लॉन्च किया। हाई लेवल, हमें वो चोरी करनी होगी। पहले केवल भारत, जापान और दक्षिण कोरिया की अमेरिका के साथ इस तरह की बातचीत थी। वार्ता के हिस्से के रूप में अमेरिका और Israel महत्वपूर्ण और उभरती प्रौद्योगिकियों पर एक साझेदारी स्थापित करने और जोखिम प्रबंधन, अनुसंधान सुरक्षा, निर्यात नियंत्रण और निवेश स्क्रीनिंग में पर सहमत हुए। समय बताएगा कि Israel चीनी प्रभाव के संबंध में कैसे कार्य करेगा। अब कुछ का कहना है कि अमेरिका बड़ा चढ़ाकर बता रहा है कि चीन कितना बड़ा खतरा है। कुछ मेरे बारे में भी यही कहते हैं। यह वास्तव में इस चैनल के पहले पाँच वर्षों में YouTube टिप्पणियों का नब्बे प्रतिशत था। कुछ लोगों का तर्क है कि अगर Israel खुद को चीन से दूर करता है तो खोने के लिए बहुत कुछ है। Israel चीन कार्यक्रम के एक निदेशक के अनुसार Israel को अमेरिका के लिए चीन को छोड़ने की ज़रूरत नहीं है। आखिर अमेरिका के चीन के साथ काफ़ी आर्थिक संबंध हैं, तो Israel क्यों नहीं कर सकता? निश्चित रूप से यह अमेरिका के लिए पाखंडी लगता है कि वो देशों को चीन के साथ संबंध काटने के लिए कहे, खासकर जब अमेरिका वहां लगभग सभी तकनीकी निर्यात को मंजूरी दे रहा हो। लेकिन सिर्फ इसलिए कि अमेरिका अभी खुद को चीनी निवेश से दूर नहीं कर सकता, इसका मतलब यह नहीं है कि यह अन्य देशों के लिए अच्छी सलाह नहीं है। और अगर देश चीन को अपनी तकनीक खरीदने, कॉपी करने और चोरी करने देना बंद नहीं करते हैं, तो यह हमें काटने के लिए वापस आने वाला है। हम यह सब सिर्फ गलीचे के नीचे नहीं झाड़ सकते, एक बच्चे के पोछे के साथ भी। और अब मेरे लिए China Uncensored 50 सेंट आर्मी के एक सदस्य के एक प्रश्न का उत्तर देने का समय आ गया है। वे लोग हैं जो पेट्रियन या स्थानीय लोगों पर हमारा समर्थन करते हैं। आज का प्रश्न से आता है, यह पेट्रियन प्रशंसक पूछता है, जब आपने शो शुरू किया था तब चीन की वर्तमान स्थिति की तुलना कैसे की जाती है? अच्छा प्रश्न। जब मैंने 2012 में China Uncensored शुरू किया था, तब xi jinping आधिकारिक तौर पर चीनी कम्युनिस्ट पार्टी के नए महासचिव बनने से कुछ ही हफ्ते दूर थे। लोग उम्मीद कर रहे थे कि वो एक सुधारक होगा। चीन अभी तक दक्षिण चीन सागर पर कब्जा नहीं कर रहा था। इसने अभी तक पूरी तरह से हांगकांग पर कब्जा नहीं किया था। यदि आप बिना सेंसर किए चीन का समर्थन करना चाहते हैं तो patreon.com/chinauncensored पर जाएं, लिंक नीचे है। एक बार फिर मैं chris chappell हूं। फिर मिलते हैं।